नारायण नारायण, श्री राम शरणम मम। षष्ठ प्रवचन। कल के प्रवचन में पूजही तुम ही सहित परिवारा की व्याख्या प्रारंभ की गई थी। सर्वशक्तिमान ईश्वर केवल रावण को विनष्ट करने के लिए अवतार लें, यह बात युक्तिसंगत प्रतीत नहीं होती, पर भगवान देवताओं की व्याकुलता भरी प्रार्थना सुनकर कहते हैं कि आप लोग मत डरिए, और फिर वे विस्तार से देवताओं को कुछ बातें बताते हैं। उन्होंने पहली बात यह कही, जनी डर पहु मुनि सिद्ध सुरेसा, तुम ही लागी धरे नर बेसा। आपके कल्याण के लिए, आपकी समस्याओं का समाधान करने के लिए मैं मनुष्य का वेश धारण करूँगा। जब मैं अवतरित होऊँगा तो केवल एक ही रूप में न होकर अपने आप को चार रूपों में विभक्त कर अवतार ग्रहण करूँगा। इसके बाद वे कहते हैं कि मेरा अवतार उदार सूर्यवंश में होगा। लेहूं दिनकर वंश उदारा। इसके पश्चात वे देवताओं को सूचित करते हैं कि कश्यप और अदिति के पूर्व काल में मुझे पाने के लिए बहुत बड़ा तप किया था। मैंने उन्हें वरदान दिया था कि मैं आपके पुत्र के रूप में जन्म लूँगा। यही कश्यप और अदिति अयोध्या में दशरथ और कौशल्या के रूप में विद्यमान हैं। मैं उनके घर में जन्म लेकर विविध प्रकार की क्रीड़ाएं करूँगा तथा पृथ्वी का भार दूर करूँगा। आप लोग निश्चिंत हो जाएं। इस प्रकार प्रभु की इस घोषणा में बड़ा विस्तार है। जनी डर पहु मुनि सिद्ध सुरेसा, तुम ही लागी धरऊँ नर बेसा। असनह सहित मनुज अवतारा, लेहु दिनकर बंस उदारा। कश्यप अदिति महातप कीन्हा, तिन कहूँ मैं पूरब बर दीन्हा। ते दशरथ कौसल्या रूपा, कौशलपुरी प्रगट नर भूपा। तिनके ग्रह अवतरि हूँ जाई, रघुकुल तिलक सुचार्य भाई। नारद वचन सत्य सब करी हूँ, परम शक्ति समेत अवतरि हूँ। हरि हूँ सकल भूमि गरुवाई, निर्भय होहु देव समुदाय। वस्तुतः भगवान एक वंश में जन्म लेते हैं, एक परिवार तथा एक जाति में जन्म लेते हैं। भाई, माता, पिता तथा अन्य अनेक नाते और संबंधों को स्वीकार करते हैं। इस तरह से एक विस्तृत परिवार अयोध्या में दिखाई देता है तथा आगे चलकर यह और भी विस्तृत होता जाता है। वन यात्रा के पूर्व भगवान श्री राम ने श्री सीता जी से कहा कि आप अयोध्या में रहकर सास ससुर तथा परिवार के सदस्यों की सेवा करें, यही स्त्री का धर्म है। इस पर श्री सीता जी ने कहा, प्रभु, इस परिवार की सेवा करना मेरा धर्म है, पर आपका परिवार केवल इतना ही तो नहीं है, बल्कि आपके परिवार का विस्तार इतना अधिक है कि उनकी सेवा के लिए यह आवश्यक है कि मैं आपके साथ चलूं। उस समय श्री सीता जी ने कहा, चित्रकूट में हमारा एक नए परिवार में परिवेश होगा, जहाँ सास ससुर कौन होंगे यह बताते हुए वे कहती हैं, सास ससुर सम मुनितय मुनिवर।
मुनि ससुर के समान होंगे तथा मुनि पत्नियाँ सास के समान होंगी। इतना ही नहीं, परिवार का विस्तार बताते हुए उन्होंने कहा, प्रिय परिवार कुरंग विहंगा, चित्रकूट के पशु पक्षी ही हमारे परिवार के प्रिय सदस्य होंगे। इससे पूर्व जब भगवान राम अयोध्या से मिथिला गए तो भी परिवार का विस्तार हुआ। वन यात्रा में चित्रकूट में इसका और विस्तार हुआ। अरण्य कांड में वे गीत राज को पिता के रूप में स्वीकार करते हैं। दंडकारण्य में उन्होंने शबरी जी को माँ के रूप में स्वीकार किया। कोल किरात इस परिवार के सदस्य हो गए। कोल किरातों ने जब अटपटी भाषा में अपनी बात कही तो उनकी बातों को सुनकर भगवान राम को कितनी प्रसन्नता हुई। इसका वर्णन करते हुए गोस्वामी जी कहते हैं, वेद वचन मुनि मन अगम ते प्रभु करुणा मेन। वचन किरातन के सुनत जिमि पितु बालक बैन। कोल किरात भगवान के पुत्र हो गए, निषाद राज और वनवासी भगवान के मित्र हो गए, परंतु फिर भी यह विस्तार रुका नहीं। किष्किंधा कांड में हनुमान जी से प्रभु का मिलन हुआ। उसमें प्रभु ने अपना बड़ा अनोखा परिचय दिया। हनुमान जी प्रभु के सामने ब्राह्मण वेश में गए, जाकर प्रभु को प्रणाम किया। प्रभु ने हनुमान जी की ओर देखकर जानना चाहा, आपने मुझे क्या समझकर प्रणाम किया? क्योंकि मेरा शरीर तो क्षत्रिय का है, आप ब्राह्मण के रूप में हैं। हनुमान जी ने कहा, मेरा तो यह निश्चित मत है कि भले ही आप क्षत्रिय शरीर में दिखाई दे रहे हों, पर मेरी दृष्टि में आप भिन्न हैं। प्रभु ने पूछा, आपको क्या लगता है? हनुमान जी ने कहा, प्रभु, कि तुम तीन देव महको। मुझे तो लगता है कि ब्रह्मा, विष्णु और शंकर में से आप दो हैं। प्रभु ने मुस्कुरा कर देखा, तीन में से दो क्यों आते, एक कहाँ छूट जाता? तो हनुमान जी ने कहा, ठीक है, तीन में दो नहीं तो दो में दो तो होंगे। कौन से? नर नारायण की तुम दो। आप दोनों नर और नारायण हैं। प्रभु ने कहा कि जो दृष्टि से दिखाई दे रहा है, क्या वही तुम्हें सत्य प्रतीत हो रहा है? बाद में लगा कि आप दो में से दो हैं, पर अब तो लगता है कि एक ही दो बनकर आया है। इसीलिए हनुमान जी ने अगला वाक्य यही कहा, जग कारण तारन भव भंजन धरनि भार, की तुम अखिल भुवनपति लीन मनुज अवतार। आप साक्षात ब्रह्म हैं। अब प्रभु अपना परिचय देने लगे, किंतु यह परिचय नए प्रकार का था। वे कह सकते थे, हाँ अद्वितीय ब्रह्म ही हूँ, पर उन्होंने परिचय प्रारंभ किया। कौशलेश दशरथ के जाए, अयोध्या के राजा दशरथ का मैं पुत्र हूँ। हम पितु वचन मानी बन आए, पिता की आज्ञा मानकर मैं वन में आया हूँ। संग नारी सुकुमारी सुहाई, हम अभी तो दिख रहे हैं, पर हमारे साथ मेरी पत्नी भी थी।
पर यहाँ वन में उनका किसी राक्षस ने हरण कर लिया। यह हरि निशिचर देही, विप्र फिरई हम खोजत तेही। ब्राह्मण देवता, मैं अपनी प्रिया को ढूंढ रहा हूँ। यह एक नए प्रकार का परिचय था, क्योंकि पत्नी, पिता तथा भाई इन संबंधों के साथ परिचय देना तो बिल्कुल पारिवारिक परिचय हुआ। किंतु हनुमान जी ने इसका लाभ लिया। उन्होंने कहा, प्रभु, निर्गुण निराकार ब्रह्म का परिचय तो विरागी के रूप में दिया गया है। अग जग मय सब रहित विरागी। यद्यपि वह दृष्टा कूटस्थ के रूप में व्यक्ति के हृदय में विद्यमान रहता है, किंतु फिर भी ऐसा लगता है कि जैसे व्यक्ति से उसका कोई संबंध नहीं है। पर प्रभु, आज आपने जो परिचय दिया, वह तो बड़ा उपयोगी है। परिचय जब पूरा हो चुका तो हनुमान जी ने कहा, प्रभु पर्वत के ऊपर बंदरों के राजा सुग्रीव रहते हैं, आप चलकर उनसे मित्रता कीजिए। हनुमान जी का संकेत था कि महाराज, आपका परिचय सुनकर यह बात तो स्पष्ट हो गई कि आप निर्गुण से सगुण बनने कर नए संबंध जोड़ने तथा परिवार का विस्तार कर रहे हैं। किंतु मुझे लगता है कि अभी आपके परिवार में दो संबंधों की कमी है, क्योंकि इतने परिचय में आपने यह नहीं बताया कि आपका मित्र कौन है। तो मैं चाहता हूँ कि इसकी कमी भी पूरी हो जाए। फिर जब कोई आपसे पूछे तो आप कहेंगे कि मैं सुग्रीव का मित्र हूँ, लेकिन हनुमान जी ने बड़ी चतुराई से एक बात और कह दी। उन्होंने कहा, महाराज, सुग्रीव वैसे हैं तो आपके सेवक, सो सुग्रीव दास तव अहि, लेकिन तेहि सन नाथ मैत्री की जय आप उनसे मित्रता कीजिए। प्रभु ने मुस्कुरा कर देखा, भाई, सुग्रीव तो दास हैं, उन्हें मित्र बनाने पर तो दास का पद खाली हो जाएगा। तो तुरंत हनुमान जी ने कहा कि तब आप वह पद मुझे दे दीजिएगा। इस प्रकार सारे संबंध पूरे हो जाएँगे। तब आप हनुमान जी के स्वामी, सुग्रीव के मित्र, लक्ष्मण के भाई, श्री सीता जी के पति, दशरथ जी के पुत्र होंगे। अगर विचार करके देखें तो यह हमारे लिए बड़ा अच्छा आश्वासन है, क्योंकि यह नया ईश्वर नए नए संबंधों की खोज कर रहा है। विस्तार की अंतिम परिणति तब होती है जब निशाचर जाति में जन्म लेने वाले विभीषण भी भगवान श्री राम के मित्र बन जाते हैं। भगवान राम ने एक वंश में जन्म लेकर समस्त मानव जाति, पशु पक्षी, निशाचर से लेकर श्रेष्ठतम प्राणियों को अपने परिवार के सदस्य के रूप में स्वीकार किया। इस परिवार के विस्तार का तात्पर्य क्या है? अगर इसी पर हम दृष्टि डालें तो हमें यह स्पष्ट प्रतीत होगा कि यदि बिना जन्म लिए ही ईश्वर रावण का वध कर देता तो इससे केवल उस युग के कुछ लोगों को ही लाभ मिल पाता। परंतु अवतार लेकर मनुष्य शरीर धारण करके जो सूत्र अपने चरित्र के माध्यम से देते हैं, उनसे हम सब वंचित रह जाते।
परिवार की एक ही धारणा यह हो सकती थी कि ब्रह्मांड में एक देश देश में एक नगर नगर में एक घर और उस घर में रहने वाले कुछ सदस्य। अगर व्यक्ति इसे ही अपना परिवार मानकर उसी के लिए सब कुछ करने को प्रस्तुत होगा, तब तो वह अन्य लोगों को अपने से भिन्न मान लेगा। वैसे अगर इस संदर्भ में भी कल्याणकारी भावना पर विचार करें तो इसका इतना लाभ है कि व्यक्ति आत्मकेंद्रित तो नहीं ही रह गया है। अगर वह अपने आप में मय में केंद्रित हो जाता तो पक्का स्वार्थी हो जाता, पर अब वह अपने सिवाय अन्य सदस्यों के लिए भी कार्य करने की चेष्टा करता है। किंतु परिवार की यह भावना एक सीमित सी होकर रह गई तथा व्यक्ति में इसके द्वारा अनुदारता की सृष्टि हो जाए, इसकी पूरी पूरी संभावना है। परिवार का ऐसा अर्थ संकीर्णता की ओर ले जाने वाला है। किंतु भगवान श्री राम जिस अर्थ में परिवार की भावना लेते हैं, उसका विस्तार अयोध्या से लेकर लंका तक है। यही परिवार की भावना राम राज्य में है। दूसरी ओर राम राज्य का विरोधी तत्व प्रकट होता है मंथरा के माध्यम से। मंथरा ने कैकई जी को भड़का दिया और यहाँ पर भी परिवार की धारणा संकुचित हो गई। कैकई जी ने यह मान लिया कि भरत मेरे पुत्र हैं तथा राम कौशल्या के। यह बात मंथरा ने कैकई जी के हृदय में बैठाने की चेष्टा की और वह सफल हो गई। यद्यपि यहाँ पर दोनों ही सूत्र थे। एक सूत्र तो यह था कि राम और भरत दोनों ही महाराज श्री दशरथ के पुत्र थे। इस भावना से देखने पर इसमें उदारता की वृद्धि होती है, पर दूसरी दृष्टि यह थी कि एक पिता के पुत्र होने पर भी दो अलग अलग माताओं से थे, जिनमें परस्पर सौत का संबंध है। मंथरा ने इसी भावना का विस्तार किया। अब उस परिवार में न महाराज दशरथ रहे, न कौशल्या रही और न ही श्री राम रहे। अब तो उनकी दृष्टि सीमित हो गई कि मेरे पुत्र तो एकमात्र श्री भरत ही हैं और मुझे जो कुछ करना है वह अपने पुत्र के लिए करना है। एक ओर श्री राम के परिवार का विस्तार है और दूसरी ओर परिवार की संकुचित भावना का स्वरूप, जिसके कारण रामराज्य की स्थापना में बाधा पड़ी। वे अपने चरित्र के द्वारा यह प्रेरणा देते हैं कि कैसे हम इस भावना का विस्तार करके समस्त संसार को अपने परिवार का सदस्य मान लें। सचमुच दोनों की विचारधाराओं में कितना अंतर था। कैकई कहती हैं कि मेरे बेटे भरत को राज्य मिले, पर श्री राम यह नहीं कहते कि भरत मेरी सौतेली माता के पुत्र हैं। अपितु वे तो मुस्कुरा कर यह कहते हैं, भरत प्राण प्रिय पा वही राजू। भरत मेरा छोटा भाई है, जो मेरा प्राण प्रिय है, उसे राज्य मिलेगा। कैकई भरत को अपना पुत्र मानती है, पर भगवान राम उन्हें अपना प्राण मानते हैं। इसीलिए वे कहते हैं कि इससे बढ़कर प्रसन्नता की बात और क्या होगी कि भरत को राज्य मिले। यह है परिवार की दिव्य भावना। परिवार के सदस्यों के साथ संबंधों की जो दृष्टि वे प्रदान करते हैं, उसमें अपने चरित्र के माध्यम से इसी उदारतापूर्ण विस्तार का संकेत और संदेश देते हैं। भगवान श्री राम ने जो सबसे पहले अपना परिचय दिया, इसके क्रम के माध्यम से वे क्या संदेश देना चाहते हैं, आइए इस पर गहराई से विचार करें। परिचय देते हुए वे कहते हैं कि मैं उदार सूर्यवंश में जन्म लूँगा। उदार एवं सूर्यवंश, ये दोनों शब्द बड़े महत्व के हैं। सूर्य या सूर्यवंश की उदारता का अभिप्राय क्या है? रामायण में एक ओर रावण है तथा दूसरी ओर भगवान श्री राम। रावण का परिवार भी बड़ा विस्तृत है और भगवान राम का भी। दूसरे अर्थों में, रावण में भी सद्गुण और विशेषताएँ विद्यमान हैं। भगवान राम ने भी मनुष्य के रूप में जन्म तो लिया, लेकिन उनके भी अनेक सद्गुण सामने आए। किंतु दोनों में मूल अंतर क्या है? उसके लिए रामायण में एक बड़े महत्व का सूत्र चुना गया। सूर्य में प्रकाश है तथा चंद्रमा और तारों में भी प्रकाश है। वैसे प्रकाश तो जुगनू में भी है तो क्या इन सभी को एक ही श्रेणी में रखा जाए क्योंकि इन सब में प्रकाश विद्यमान है? अशोक वाटिका में रावण अपने ऐश्वर्य का प्रदर्शन करता हुआ अपनी रानियों के साथ श्री सीता जी के सामने जाकर यह अनुरोध करता है, एक बार बिलो कुमम ओरा। पर श्री सीता जी ने रावण की ओर दृष्टि नहीं डाली, बल्कि एक तिनका उन्होंने हाथ में ले लिया और उस तिनके को सामने करके रावण से कहा, सुनु दस मुख खग्योत, अरे जुगनू रावण, अब तो रावण के क्रोध की कोई सीमा नहीं रही। उसे लगा कि लंका अधिपति रावण को जुगनू कहना इससे बढ़कर मेरा और अपमान हो ही नहीं सकता। श्री सीता जी ने भगवान श्री राम और रावण की तुलना करते हुए कहा कि रावण कमलिनी प्रकाश में ही विकसित होती है, लेकिन क्या कभी तुमने कमलिनी को जुगनू के प्रकाश में विकसित होते देखा है? सुनु दस मुख खगोत प्रकाशा, कबहू की नलिनी करई विकासा। वह तो केवल सूर्य के प्रकाश में ही विकसित होती है। हमारे प्रभु तो सूर्य के समान हैं और तुम जुगनू के समान हो। रावण को श्री सीता जी की यह बात सबसे बुरी लगी, जिसमें उन्होंने रावण को जुगनू कह जुगनू कह दिया। गोस्वामी जी कहते हैं, आप ही सुनि खग्योत सम, राम ही भानु समान, परुष वचन सुनि काढ़ियसी, बोला अति खिसियान। परंतु प्रश्न यह है कि श्री सीता जी इतने बड़े ऐश्वर्य समृद्धि तथा बल विक्रम वाले लंकापति रावण को जुगनू कहकर उसे छोटा सिद्ध क्यों करना चाहती हैं? वस्तुतः जुगनू कहते समय श्री सीता जी का उद्देश्य दूसरा था, यह नहीं कि जुगनू में प्रकाश कम है।
और सूर्य में अधिक। श्री सीता जी का उद्देश्य था, इसकी व्याख्या किष्किंधा कांड में भगवान राम ने जुगनू के माध्यम से की। जुगनू के प्रकाश का उद्देश्य क्या है? यदि हम इसे जान लें तो यह स्पष्ट प्रतीत होगा कि रावण के लिए यह विशेषण सर्वथा सार्थक तथा उपयुक्त है। वर्षा ऋतु में अंधेरी रात में भगवान राम लक्ष्मण के साथ बैठे हुए हैं और जहाँ तहां आकाश में बादल छाए हुए हैं तथा जुगनू चमक रहे हैं। भगवान श्री राम ने मुस्कुरा कर लक्ष्मण से कहा, देख रहे हो, ये चारों ओर जो चमक रहे हैं वे क्या हैं? उन्होंने कहा, प्रभु, ये तो जुगनू हैं। भगवान ने कहा, लक्ष्मण, निशितम घन खद्योत विराजा, जनु दम्भिन कर जुरा समाजा। जुगनू दंभ का प्रतीक है। दंभी उस व्यक्ति को कहते हैं जो ऐसे गुणों को अपने में प्रदर्शित करने की चेष्टा करे कि जो लोगों को अपनी ओर आकृष्ट करने वाले हों, पर उसके भीतर वह वृत्ति ना हो। अंतःवृत्ति के विपरीत बाह्य रूप से सद्गुणों का दिखावा करने वाला व्यक्ति दंभी कहलाता है। जुगनू में प्रकाश है, इसीलिए उसे भी प्रकाश की जाति में ही मानना चाहिए। पर विचित्रता यह है कि जुगनू भले ही प्रकाश लिए हुए हो, पर वह प्रकाश का विरोधी है। यह बड़ा सूक्ष्म संकेत है कि यद्यपि प्रकाश को प्रकाश का विरोधी नहीं होना चाहिए, पर सत्य यही है। जुगनू ब्रह्मा से कहा, महाराज, दिन न रहे, रात हो जाए, जिससे सूर्य न रहे, पर उतने से उसे संतोष नहीं हुआ। रात्रि तो हो गई, पर रात्रि में चंद्रमा चमक रहा था। उसने कहा, महाराज, रात्रि भी तो अमावस्या वाली हो, पर अमावस्या वाली रात्रि में भी तारे चमक रहे थे। इसीलिए जुगनू ने तीसरी बार प्रार्थना की कि बादल छा जाएँ, तब हम उसमें चमकेंगे। भगवान श्री राम ने लक्ष्मण जी से यही बात कही, निशितम घन खद्योत विराजा, जनु दम भिन्न कर मिला समाजा। दंभी यही चाहता है कि समाज में जितना अंधेरा फैलेगा, उतनी ही हमारी चमक लोगों की दृष्टि में आएगी। इसका अभिप्राय है कि व्यक्ति अपने अहंकार का प्रदर्शन करने के लिए सद्गुणों का प्रदर्शन करता है। वह चाहता है कि और कोई दूसरा न चमकने पाए। प्रकाश हो तो केवल मेरा हो। दंभी जुगनू के चमकने के पीछे यही भावना है। श्री सीता जी का तात्पर्य है कि कैसी विडंबना है कि तुम प्रकाश और सद्गुणों को लेकर भी निशाचर हो। तुम्हारे बाहर प्रकाश है, पर भीतर अंधकार के प्रति पक्षपात भरा हुआ है। इसीलिए तुम संसार में अंधकार का विस्तार ही चाहते हो। एक महत्व का सूत्र है यह कि क्या हम अपने जीवन में सद्गुणों को मात्र अपने अहम को व्यक्त करने के लिए एकत्र कर रहे हैं, या फिर हम सचमुच यह चाहते हैं कि अंधकार मिटे।
आज तक जुगनू के प्रकाश में न कोई पढ़ पाया, न मार्ग देख पाया, न घर का अंधेरा मिटा और न नगर का अंधेरा मिटा। हाँ, इस अंधेरे में बस जुगनू ही दिखाई देता है। समाज में एक वर्ग ठीक जुगनू की तरह भी होता है, जिसके लिए जनकपुर में लक्ष्मण जी ने एक बहुत बड़ा व्यंग किया। भगवान श्री राम ने कहा, लक्ष्मण देखो, सूर्य निकल आया है या नहीं? लक्ष्मण जी ने कहा, महाराज, एक सूर्य तो निकल आया, पर अभी दूसरे की आवश्यकता है। भौतिक अंधकार को दूर करने वाला सूर्य तो निकल आया, पर धनुष के रूप में जो अंधकार जनकपुर में फैला है, उसे मिटाने के लिए भी सूर्य की आवश्यकता है। पर जब आपकी भुजा का सूर्य उदित होगा तो उससे यह अंधेरा भी मिट जाएगा। प्रभु ने लक्ष्मण जी की ओर देखा, लक्ष्मण, इस अंधेरे को दूर करने के लिए सारे संसार के राजा एकत्रित हुए हैं। तुम यह क्यों कह रहे हो कि मैं ही अंधेरा दूर कर पाऊँगा? लक्ष्मण जी ने कहा, महाराज, इनमें से अंधेरा दूर करने वाला कोई नहीं है। वे कहते हैं, रवि निज उदय व्याज रघुराया, प्रभु प्रताप सब नृपन दिखाया। नृप सब नखत करही उजियारी, टारी न सकही चाप तम भारी। ये सब राजा तो नक्षत्र और तारों के समान हैं, जो धनुष का अंधकार दूर करने में असमर्थ हैं। गोस्वामी जी का व्यंग है कि जितने राजा आए हुए हैं, वे श्री सीता जी को प्राप्त करने आए हैं, न कि धनुष तोड़ने आए हैं। इन दोनों में बड़ा अंतर है। मुख्य प्रश्न यह है कि हमारा उद्देश्य अंधकार को दूर करना है या शक्ति को प्राप्त करना है। जब हम प्रकाश लेकर आते हैं तो यही लगता है कि हम समाज का अंधेरा दूर करना चाहते हैं। पर सचमुच क्या व्यक्ति यह चाहता है कि समाज का अंधेरा दूर हो? लक्ष्मण जी का अभिप्राय है कि प्रभु, अगर धनुष तोड़े बिना सीता जी मिल जाएँ, तब तो इनको बड़ी प्रसन्नता होगी। पर जनक जी ने कह दिया है कि बिना धनुष तोड़े सीता को अर्पित नहीं करूँगा। इसीलिए ये अंधकार को तोड़ने का अभिनय मात्र कर रहे हैं। उनका व्यंग था कि ये तो चंद्रमा और तारे के समान है। चंद्रमा तथा तारों में प्रकाश होता है और वह उपयोगी भी होता है। यद्यपि समाज में दो प्रकार की वृत्तियाँ होती हैं। एक वृत्ति होती है जुगनू वाली और दूसरी चंद्रमा और तारों वाली। यद्यपि वे उपयोगी हैं, पर वहाँ पर भी एक दुर्बलता है। किसी ने उनसे पूछा, आप प्रकाश फैलाते हैं, इसीलिए आप तो यही चाहते होंगे कि अंधकार मिट जाए। इस पर उन्होंने कहा कि भाई, सच्चाई तो यही है कि अगर सचमुच अंधकार मिट जाएगा तो हम चमकेंगे कहाँ?
इसीलिए अंधकार भी बना रहे और हम भी चमकते रहें। यह एक समझौता है कि समाज में बुराई बनी रहे, असमर्थता, हीनता बनी रहे, ताकि लोगों को मेरी आवश्यकता का बोध होता रहे। ये सब राजा भी यही चाहते हैं कि गणेश जी महाराज धनुष मुझसे तोड़वाइए, नहीं तो किसी से ना तोड़वाइए। अंधेरा मिटाने का श्रेय यदि मिले तो मुझे मिले, और उसके बदले में शक्ति मिले तो मुझे मिले। यदि मुझे ना मिले तो फिर संसार में अंधकार और बुराई बनी रहे, ताकि लोग मेरी आवश्यकता का अनुभव तो करते रहें। राजाओं की यह वृत्ति दूसरे प्रकार की, अर्थात नक्षत्र तथा तारों वाली वृत्ति है। एक रोगी डॉक्टर की दवा, एक डॉक्टर रोगी की दवा करता है। रोग को दूर करना एक अच्छा कार्य है, इस नाते वह प्रशंसनीय कार्य है। पर अगर उससे यह पूछा जाए कि क्या आप चाहते हैं कि रोग पूरी तरह से मिट जाए, तो बेचारा डर जाएगा कि अगर रोग मिट जाएगा तो हम कहाँ रहेंगे। वकील के साथ भी यही बात है। वह चाहेगा कि कुछ झगड़े निपटते रहें और कुछ बचे रहें। हर वर्ग की यही समस्या है। हमारे एक पुरानी पीढ़ी के वक्ता थे। अगर किसी को वे कथा में लिखते देखें तो कहते थे, तुम पहले लिखना बंद करो तब मैं बोलूँगा। टेप में तो उन्होंने उसे आने देने की चेष्टा ही नहीं की। उनका सीधा सा उत्तर था कि जब सब लोग कथावाचक ही बन जाएँगे तब मुझे कौन सुनेगा। इस प्रकार एक ओर तो हम अज्ञान से लड़ते हैं, पर अज्ञान को बचाए भी रखना चाहते हैं। जहाँ कहीं भी जिस किसी बुराई से हम लड़ रहे हैं, आधे में उसे हराने तथा आधे में बचाए रखने का प्रयास करते रहते हैं। लक्ष्मण जी ने कहा, प्रभु, ये कोई अंधेरा दूर करने नहीं आए हैं। यह तो एक सूर्य ही है जो यह नहीं चाहता कि अंधेरा बना रहे, बल्कि सूर्य ने तो आज तक अंधेरा देखा ही नहीं। इसमें एक और बात यह है कि जुगनू कहता है, मुझे देखिए। चंद्रमा और तारे कहते हैं, हमारे प्रकाश में अन्य वस्तुओं को भले ही देख लें, पर हमें भी अवश्य देखिए। पर अगर कोई सूर्य की ओर देखने की चेष्टा भी करे तो सूर्य कहता है कि मुझे देखकर क्या कीजिएगा, अपना काम कीजिए। इस प्रकार सूर्य ही एकमात्र ऐसा है जो अंधकार मिटाकर लोगों को कर्म करने की प्रेरणा देता है, अपना प्रदर्शन नहीं करता। परंतु सूर्यवंश में जन्म लेने का अभिप्राय क्या है? परशुराम जी की चर्चा पिछले दिनों में चली थी। गोस्वामी जी से किसी ने पूछा, आप परशुराम जी को किस श्रेणी में रखेंगे, जुगनू, तारे या कि चंद्रमा? तुलसीदास जी ने कहा, भाई उन्हें भी सूर्य के रूप में ही रखना होगा। इसीलिए जब परशुराम जी आए तो उन्होंने कहा, ते अवसर सुनि शिव धनु भंगा, आयो भृगुकुल कमल पतंगा। सूर्य आए। जिज्ञासु ने कहा, महाराज, एक सूर्य तो पहले से ही थे, ये दूसरे सूर्य कहाँ से आ गए?
परंतु गोस्वामी जी ने दोनों का परिचय देते हुए थोड़ा सा अंतर कर दिया। जब भगवान श्री राम को उन्होंने सूर्य बताया तो एक विशेष शब्द जोड़ दिया। उदित उदयगिरि मंच पर रघुबर बाल पतंग, बिकसे संत सरोज सब हर्षे लोचन भृंग। यद्यपि भगवान श्री राम भी सूर्य हैं और परशुराम जी भी सूर्य हैं, पर श्री राम कार्तिक मास के प्रातःकालीन सूर्य हैं और परशुराम जी जेठ महीने की दोपहरी वाले सूर्य हैं। इसका अर्थ है कि प्रकाश भी अगर लोगों को जलाने लगे तो वह प्रकाश भी प्रिय नहीं लगेगा। संतुलित प्रकाश की ही आवश्यकता है। यह संतुलन भगवान श्री राम में है। सूर्यवंश में जन्म हुआ तो उनमें सूर्य का प्रकाश तो है, पर सूर्य का ताप नहीं, क्योंकि वे रामचंद्र हैं, जिनके व्यक्तित्व में सूर्य का प्रकाश और चंद्रमा की शीतलता दोनों विद्यमान हैं, ऐसे हैं भगवान श्री राम। परशुराम जी भी सूर्य हैं, पर अगर सूर्य समाज को संतप्त करने लगे तो वह प्रिय नहीं लगेगा। उसी तरह से आपका ज्ञान, आपकी बुद्धिमत्ता तथा आपकी शक्ति अगर लोगों के मन में भय की उत्पत्ति कर दे तो वह श्री राम का आदर्श नहीं है। वस्तुतः भगवान राम का सूर्यवंश में प्राकट्य इसी आदर्श की स्थापना करता है। सूर्य का अर्थ बड़ा व्यापक है। सूर्य ज्ञान है, सूर्य काल तथा उदारता का प्रतीक है। इसीलिए भगवान राम ने सूर्य के लिए कहा, लेहूं दिनकर बंस उदारा। जब गुरु वशिष्ठ ने भगवान राम से आकर कहा कि तुम्हें राज्य मिलने वाला है, उस समय भगवान श्री राघवेंद्र उदास हो गए। किसी ने श्री राम से कहा कि यह तो सूर्यवंश की परंपरा है कि जो ज्येष्ठ होता है उसे राज्य मिलता है। आपका सिंहासन पर बैठना तो बड़ा स्वाभाविक है। पर श्री राम ने कितना सुंदर वाक्य कहा कि जन्मे एक संग सब भाई, भोजन शयन केली लरिकाई, करण भेद उपबीत बियाहा, संग संग सब भये उछाहा। उस समय प्रभु ने सूर्य का स्मरण करते हुए कहा, विमल बंस यह अनुचित एकु, बंधु बिहाई बड़े ही अभिषेकु। इससे बढ़कर सूर्यवंश के लिए कलंक की, की कोई बात नहीं हो सकती कि छोटे को छोड़कर बड़े को राज्य दिया जाए। यद्यपि परंपरा यही थी कि सूर्यवंश में जो ज्येष्ठ पुत्र होता है वही राज्य होता है। अपने स्थान पर यह परंपरा बड़ी उपयुक्त है। लेकिन श्री राघवेंद्र ने उलट कर कहा कि जब सूर्य ने प्रकाश बांटने में आज तक बड़े छोटे का भेद नहीं किया, पर उसी वंश में राज्य देने में भेद किया जाए, इससे तो सूर्य की परंपरा ही डूब गई। वह सूर्य वंश के लिए कोई यश की बात नहीं है। यही श्री राम के चरित्र का पक्ष है। श्री राम जब प्रकाश का वितरण करते हैं तो वे सारे विश्व के जितने प्राणी हैं सबके लिए प्रकाश का वितरण करते हैं।
भगवान श्री राघवेंद्र ने इस परंपरा को समाप्त करने की चेष्टा की। उन्होंने कहा, भरत छोटा भाई है, छोटे भाई को राज्य मिलना चाहिए। उसके पक्ष में तर्क भी कितना मधुर है। किसी ने कहा, प्रभु, कितना अटपटा लगेगा कि बड़ा भाई राजा न बने और छोटा भाई राजा बन जाए। प्रभु ने कहा, इसमें तो मेरे गौरव की ओर भी अधिक वृद्धि होगी। अगर मैं अयोध्या के सिंहासन पर बैठूँगा तो मेरा परिचय यही कहकर दिया जाएगा कि ये अयोध्या के राजा हैं। पर अगर भरत बैठ जाए तो मेरा परिचय अयोध्या के राजा के बड़े भाई के रूप में दिया जाएगा। इस प्रकार भरत के सिंहासन पर बैठने से मेरी तो दोहरी उन्नति होगी। मानो भगवान श्री राम यह संकेत करना चाहते हैं कि सूर्य वह प्रकाश है जो अंधकार को मिटाने में विश्वास रखता है, जो सबको समान रूप से प्रकाश बांट रहा है। सूर्य काल का भी प्रतीक है। श्री हनुमान जी ने बाल्यावस्था में सूर्य को निगल लिया तथा बाद में सूर्य को गुरु बनाकर उनसे शिक्षा प्राप्त की। इन कथाओं के साधारण अर्थ पर ही लोगों की दृष्टि जाती है और बहुत हुआ तो यही प्रश्न करेंगे कि श्री हनुमान जी का मुंह कितना बड़ा था। उन बेचारों के सामने एक भौगोलिक समस्या होती है कि इतना विशाल सूर्य और उसे हनुमान जी ने मुंह में रख लिया। पर इस कथा के अंतरंग पक्ष पर भी तो ध्यान दीजिए। इस कथा का सांकेतिक अभिप्राय है कि श्री हनुमान जी में भूख है और सूर्य प्रकाश का प्रतीक है। शरीर को तो वस्तुओं की भूख है, पर वह धन्य है जिसे प्रकाश की भूख है। साधक का यही जीवन है। आगे चलकर हनुमान जी ने सूर्य को ही गुरु बनाया। वस्तुतः बाल्यावस्था में हनुमान जी सूर्य को मिटाने नहीं, बचाने चले थे। कथा आती है कि जिस समय श्री हनुमान जी सूर्य को फल समझकर खाने चले, उसी समय राहु सूर्य को ग्रसने के लिए आ रहा था। श्री हनुमान जी का जन्म कार्तिक कृष्ण चतुर्दशी को होता है। उसके दूसरे दिन अमावस्या थी। सूर्य ग्रहण होने की स्थिति निकट थी। हनुमान जी ने छलांग लगाकर सूर्य को मुख में रख लिया। लोगों को लगा कि हनुमान जी सूर्य को निगल गए, परंतु हनुमान जी का उद्देश्य भिन्न था। वे नहीं चाहते थे कि राहु रूपी अंधकार सूर्य रूपी प्रकाश को निगल ले, क्योंकि वे जानते हैं कि राहु इस कला में बड़ा पक्का है। पुराणों में कथा आती है कि जब समुद्र मंथन से अमृत निकला और भगवान मोहिनी के रूप में अमृत बांटने लगे तो राहु पहचान गया कि अमृत बांटने वाले छदम वेशधारी भगवान विष्णु हैं और यह अमृत देवताओं को ही मिलेगा। राहु देवताओं का रूप बनाने में निपुण था। वह देवता का रूप बनाकर सूर्य और चंद्रमा के बीच में बैठ गया।
अंधेरों ने स्थान का चुनाव भी कितना बढ़िया किया। हर प्रकाश के पीछे कहीं ना कहीं अंधेरा छिपा रहता है। राहु ने स्थान का चुनाव सोच समझ कर किया। उसने विचार किया कि अगर प्रारंभ में ही बैठ जाएँ तो वितरण करने वाले का ध्यान प्रारंभ में बैठे व्यक्तियों पर विशेष रूप से जाता है, इसीलिए पकड़े जा सकते हैं। और अंत में बैठने में खतरा यह है कि अगर अमृत कहीं बीच में समाप्त हो गया तो मिल ही नहीं पाएगा, इसीलिए बीच में बैठना ठीक है। सूर्य तथा चंद्रमा के बीच का चुनाव उसने इसलिए किया कि वे इतने ज़्यादा चमक रहे होंगे कि सबकी दृष्टि उन्हीं की ओर रहेगी। कुछ लोग बीच में बैठने की कला में बड़े निपुण होते हैं। ऐसे व्यक्ति समाज में बहुत होते हैं जो दैत्य होकर भी देवता का वेश बना सकते हैं और अंधकार होकर भी प्रकाश की आड़ में अपने आप को छिपाकर अमृत पाने की चेष्टा करते हैं। मोहिनी के रूप में अमृत का वितरण करते हुए भगवान राहु के सामने आए। उसने अपना पात्र बढ़ाया। भगवान ने उसे अमृत की बूंदें दे दी। उसने तत्काल ही उसे पी लिया, जबकि अन्य देवता प्रतीक्षा कर रहे थे कि जब सब अमृत प्राप्त कर लें तो एक साथ पान करेंगे। इस बीच सूर्य चंद्रमा ने उसे पहचान लिया और भगवान को संकेत किया कि यह तो दैत्य है, आपने किसे अमृत दे दिया। भगवान विष्णु ने चक्र उठाकर प्रहार किया। राहु के सिर और धड़ अलग हो जाने पर अमृत पान के कारण दो रूपों में जीवित हो गया। भगवान से पूछा गया, महाराज आप तो सर्वज्ञ हैं, आप क्या पहचान नहीं पाए जो अमृत पिला दिया? भगवान ने कहा, भाई मैं पहचान तो गया, पर वह भी मुझे पहचान गया था, इसीलिए मैंने सोचा कि जिसने मुझे जान लिया उसे अमृत तो मिलना ही चाहिए। यह सोचकर मैंने अमृत दे दिया। तो महाराज, अमृत पिलाने के बाद फिर उसे दो रूपों में विभक्त क्यों कर दिया? भगवान ने कहा, भाई जो देव और दैत्य वाली प्रकृति के बीच रहते हैं उनका सिर अलग चलता है और धड़ अलग चलता है। वे कहते हैं कुछ और, करते कुछ हैं। ऐसे लोग राहु के प्रतीक हैं। राहु सूर्य को निगलने के लिए चला तो हनुमान जी ने ज्ञान और प्रकाश की रक्षा करने के लिए सूर्य को अपने मुख में धारण कर लिया। उन्होंने सोचा कि दैत्य ज्ञान की शक्ति को पाकर भी अनर्थ की ही सृष्टि करेंगे, उसका भी दुरुपयोग ही करेंगे। बाद में हनुमान जी उन्हीं सूर्य के सम्मुख खड़े होकर ज्ञान की शिक्षा प्राप्त करते हैं। सूर्य विज्ञान की दृष्टि से स्थिर होने पर भी काल के नियामक के रूप में निरंतर गतिशील हैं। सूर्य समय का बड़ा पक्का है। वे काल चक्र के प्रतीक हैं।
कभी रुकते नहीं। पर एक नई बात यह हो गई कि जब भगवान श्री राम का जन्म हुआ तो मास दिवस कर दिवस भा, मरम न जानई कोई, रथ समेत रवि थाके निसा कवन विधि होई। एक महीने तक सूर्य की गति रुक गई। इसका अभिप्राय है कि नियम में काल की गति बहुत है, पर प्रेम तक पहुँचने के लिए थोड़ी काल की गति रुकने की भी आवश्यकता है। काल भले ही महत्वपूर्ण हो, पर इतना महत्वपूर्ण नहीं कि भगवान श्री राम का जन्म हो तब भी वह न रुके। वह यह नहीं सोचता कि जन्म हुआ तो क्या, हम तो ऐसे ही चलेंगे। उस दिव्य पर्व पर सूर्य रुक जाता है। ऐसे भगवत प्रेमी सूर्य के वंश में भगवान राम ने जन्म लेकर जो चरित्र किया, उसकी चर्चा हम कल करेंगे। नारायण नारायण।